मेरट में चोरी के वाहन पार्ट्स के लिए कोख्याद सोती गंच बाजार पर कारवाई के मामले में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यूगी सरकार की पीठ थब थपाई थी जिसके बाद से सोती गंच की तस्वेश बतलने शुरू हो गई जी हाँ कल तक शोरी के वाहन पार्ट ये बाजार गुलजार रहता था लेकिन अब इसकी कुख्याद बाजार में जूती कपड़े और फ्रूट्स बिक रही हैं स्थालू से काबाड के काम करने बाले वैपारियों ने अब पुराने काम को पूरी तरह बंद कर नया काम शिरू कर दिया है इतना ही नहीं पुलिस के खौफ से सोती गंच के काबाड माफियाओं के होसले पस्थ हो गए है अब खुदी अपनी दुकान पर नए धंधे के पोस्टर चिपका दिये है पुलिस कारवाई के खौफ से पूरे सोती गंच बाजार में सननाटा पस्रा हुआ है पुलिस के ताबर तोड कारवाई से सोती गंच का 30 साल का दिल से तूट गया है कोख्यात वाहन माफियाओं ने चोरी के वाहनों का धंधा करके अर्वों की संपत्ती जुटाई थी लेकिन अब योगी राज में पुलिस इस चूर बाजार का धंधा करने वालों पर आँखे टेड़ ही कर ली है पिछने बाज़ महीरों में पुलिस ने 32 से ज़्यादा वाहन माफियों के खलाफ गंगिस्टर की कारवाई को अंजाम दिया है इसके अलावा इनके 40 करोर से ज़्यादा की संपत्ती को कुर्ग कर लिया है वही वाहन चोरी और चोरी के पार्टस बेचने वाले 100 से ज़्यादा अरोपियों की क्राइम कुंडली को तयार कर ली गई है पुलिस ने बखायदाय से दुकानदारों को नोटीस भी जारी किया है पाई नोटीस का जवाब ना देने पर दुकान बंद करवा दी गई है आपको बताने की योगी सरकार आने से पहल सत्ता धारी सफेद पोश नेता इस चोर बाजार को संग्रक्षन देते थे पिछले 30 सालों में अलग-अलग सरकारे आईं, कई पुलीस और प्रशासनी का धिकारी भी आएं लेकिन इस दंदे को बंद कराने की हिम्मत नहीं जोटा पाया लेकिन योगी सरकार में पिछले 5 महिनों में सोती गंच की 30 साल पुरानी तस्वीर बदल गई है बाहर माफियाओं पर तावार तोड़ कारवाई से अपश्य में उत्तर प्रदेश ही नहीं बल्कि आसपास के राज़ों में बाहरं चुरी की घटनाव में गिरावट आई है